नमस्कार दोस्तों, मेरे palm reading channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आइए आज इकतालीस वर्ष के पुरुष के पाम का एनालिसिस करेंगे, इनके सवालों का जवाब करेंगे। तो सर्वप्रथम इनके सवालों को सुनेंगे, फिर एक एक करके इनके सवालों का उत्तर करेंगे। उससे पहले अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। इनका पहला क्वेश्चन तो इस प्रकार है, इनके हाथ पर simianlines है और दूसरा क्वेश्चन है कि आगे की ज़िंदगी कैसी रहेगी, हथेली पर क्या अच्छी खराब अवस्था बनी है, इन सारे विषयों पर इनको जानना है। तो आप निश्चिंत रहिए, आपके सारे ही क्वेश्चंस पर हम विचार करेंगे, चीज़ों को बड़ी गहराई और बड़ी स्पष्टता के साथ समझाने का भी प्रयास करेंगे कि आपके हाथ पर कौन सी रेखा है, इसका क्या अर्थ है, और अगर आपकी किसी के हाथ पर ऐसी अवस्था होगी तो उस पार्टिकुलर रेखा का क्या अर्थ होगा, वो बात भी आज के वीडियो के माध्यम से हम आपको बताने का प्रयास करेंगे। तो वीडियो बहुत से एक्सपेक्ट से महत्वपूर्ण है, क्योंकि कुछ इंपॉर्टेंट रेखाएँ इनके हाथ पर जरूर अवस्थित है, जिसको लेके काफ़ी लोग चिंतित रहते हैं या काफ़ी लोग इसको लेके जानना चाहते हैं, समझना चाहते हैं कि इस रेखा का स्पेशली में क्या अर्थ है और ये आपके ज़िंदगी पर कैसे यूज़ करता है और अपने ज़िंदगी पर आप इस रेखा के एवज़ में क्या कुछ कर सकते हैं अगर वो कुछ गड़बड़ है तो। तो वही मैं चीज़ आज बताने वाला हूँ। तो वीडियो भी उस एस्पेक्ट से महत्वपूर्ण है। सबसे पहले इनके क्वेश्चंस पर चलेंगे आज की वीडियो से, फिर इनके पॉजिटिविटी को देखेंगे, फिर इनके नेगेटिव चीज़ को देखेंगे, तीसरे इनके प्रश्नों को सुनेंगे, चौथे इनके तरीका विश्लेषण करेंगे। तो चार तरीके से इनके हथेली को देखा जाएगा। तो वीडियो को बड़ी सहजता के साथ समझने का प्रयास करिएगा ताकि आपको वीडियो में जो भी जानकारी मैं दूं वो आपको समझ में आए। तो इनके जो पहले प्रश्न थे कि इनके हाथ पर ऐसी कौन सी रेखा है जिसको लेकर ये बड़ी इच्छुक थे जानने के लिए, वो थे इनके हाथ पर बनने वाले simianlines। इनके हाथ पर simianlines मौजूद है। ये जातक के ज़िंदगी पर कैसा फल देता है, क्या फल देता है, उस बात का परिचय आज के वीडियो से हम कराएँगे। तो आप लोग के मन में थोड़ी दुविधाएँ हो रही होंगी कि simianlines क्या होता है, कैसे अपने हाथ को देख के समझे। अगर आपको हाथ पर एक सीधी रेखा ऐसे करके समझ में आएगी, जिसको हम हार्ट लाइन का मर्ज अवस्था और मस्तिष्क रेखा का मर्ज अवस्था कहते हैं, तो उसको हम simianlines कहते हैं। ये पार्टिकुलर जो रेखा है ये एकदम सीधी दिख रही है आपको, ये हुई simianlines। तो ये simianlines का क्या अर्थ है, इसमें क्या होता है ना, आपकी हार्ट लाइन और आपकी माइंड रेखा ये दोनों मर्ज कर जाती है। इसके बाद एक रेखा का फॉर्मेशन कहती है, जिसको हो सकता है देख के लोगों को थोड़ा अटपटा सा लगे या फिर इसके फल की जानने की इच्छा बड़ी ज़्यादा हो इनको।
देखो, बोलने के लिए तो बहुत तरह की बातें हैं, बहुत प्रकार की चीज़ें हैं लोग बोलते हैं इस रेखा के बारे में। कुछ लोग बहुत पॉजिटिव बोलते हैं, कुछ लोग बहुत नेगेटिव बोलते हैं। हालाँकि वो अपने जगह पर ठीक है, अपने जगह पर सही है। हम उसे पर, हम उस विषय पर कोई नोक झोंक तो करने वाले हैं नहीं कि वो क्या बोलते हैं, क्यों बोलते हैं और क्या उद्देश्य रहता है बोलने का। हम अपने ओपिनियन को देते हैं जो हमने आज तक के अपने ज़िंदगी में एक्सपीरियंस ग्रहण किया है। पामिस्ट्री के काफ़ी ज़्यादा लेसन्स को देख के या फिर कह लो लेसन्स को दूसरे की ज़िंदगी पर देख के या फिर लेसन्स को पढ़ के या इतने लोगों का, हजारों हजारों के तादाद में लोगों का हाथ देख के जो मैंने एक्सपीरियंस ग्रहण किया है, उसकी एवज में मैं बताना चाहूँगा कि ये जो मस्तिष्क रेखा होती है सीधी ऐसे करके, ये हृदय रेखा होती है, दो रेखा होती है, ये दोनों तो है नहीं, और ये दोनों रेखा बहुत संतुलित अवस्था मानी जाती है और उसके बदले में सिर्फ एक लाइन बन गई है। तो ऐसे व्यक्ति होते बड़े भावुक हैं। इसमें एक नेगेटिव अगर मैं बात कर लूँ आपसे तो ऐसे व्यक्ति बड़े भावुक होते हैं। अगर ये अपने भावुकता पर नियंत्रण कर लें तो इनके ज़िंदगी पर कुछ भी बड़ा करना कोई बहुत बड़ी बात नहीं होती है। ये कुछ भी कर सकते हैं और बड़ा कर सकते हैं, इसमें कोई डाउट वाली नहीं, डाउट वाली बात नहीं है। तो ऐसे लोग बड़े इमोशनल होते हैं, इमोशंस बढ़ बढ़ के इनके ज़िंदगी पर होता है और ये कहीं ना कहीं अपने ज़िंदगी को उस इमोशंस की तरह, उस इमोशनल की तरह, उस इमोशंस वाले ज़िंदगी को ये जीते हैं। अब मान लो कि दो टाइप के व्यक्ति, पहले व्यक्ति जिसमें इमोशन कम है, कहीं ना कहीं वो अपने ज़िंदगी पर हमेशा आगे बढ़ने का प्रयास करते हैं, फालतू की चीज़ों में दिमाग नहीं लगाते। एक व्यक्ति होता है जो फालतू की चीज़ों में दिमाग लगाता है, बात को पकड़ के बैठ जाता है और उसके एवज में इनकी ज़िंदगी में परेशानी आ जाती है। तो यहाँ पर से इसका जो मेजर साइड इफेक्ट देखा गया है जो कि जातक की ज़िंदगी पर होता है, वो क्या होता है उसको समझो। अब यहाँ पर से दो टाइप की बात होती है। पहली, अगर आप भावुक है तो बहुत अच्छी बात है, इसमें दिक्कत क्या है? तो इसमें दिक्कत यह है कि दो टाइप की भावुकता होती है, जैसा मैं आपको बता रहा हूं और समझा रहा हूं। पहली भावुकता हुई कि चलो ठीक है, लोगों को देख के दया आ गया और दया आने की वजह से कहीं ना कहीं जातक उसके लिए कुछ कर दिए, बाद में अपने काम पर ध्यान दे दिए। और इस लाइन में क्या होता है बेसिकली कि आप सबके लिए बहुत कुछ करना चाहते हैं, आप अपने परिवार के लिए या फिर आपके जो करीबी व्यक्ति हैं उनके लिए आप बहुत कुछ करना चाहते हैं। इस चक्कर में आप धोखा खाते हैं ज़िंदगी पर। पारिवारिक संदर्भ में प्रॉब्लम्स आ सकती हैं अपने इमोशंस के चक्कर में, और दूसरे के लिए ज़्यादा करने की उम्मीद रखते हैं और उस उम्मीद के चक्कर में मे भी चांसेस है कि आपको परेशानी आ सकती है। कभी किसी को ऐसे व्यक्ति हर्ट नहीं करते, सबके साथ अच्छा बिहेव रखने का कोशिश करते हैं। अगर किसी से कोई बात तना तनी भी हो जाए, गुस्सैल गुस्सा भी आ जाए, तो ऐसे लोग उस पर गुस्सा करते हुए नजर नहीं आते।
और वो सारी बातें कहीं ना कहीं इनके दिमाग में बैठती चली जाती और इनको कार्य करने में वो दिक्कत देता है और ऐसे लोगों को धोखा भी ज़िंदगी पर ज़्यादा मिलता है। आपके किसी के भी हाथ पर simianline है तो तीन चार चीज़ मैं मेजर बता रहा हूँ। पहली चीज़, आप बड़े भावुक हैं और भावुकता में पहला नुकसान तो अपना करते ही करते हैं। दूसरा चीज़, आप सबके लिए करना चाहते हैं जिसके चक्कर में अलग नुकसान आपको ज़िंदगी पर होता है। तीसरा चीज़, आप किसी के समक्ष उसको बुरा ना लगे इसलिए आप उसके समक्ष कुछ बोलते नहीं हैं। चौथा चीज़, कहीं ना कहीं ऐसे लोग दिमाग से ज़्यादा दिल से सोच के कार्य कर, कार्य करते हैं। तो ये चीज़ें स्पेशली ऐसे लोगों की ज़िंदगी पर देखने को मिलती है। हालाँकि इस चीज़ को लेकर विशेष चिंता करने की आवश्यकता नहीं, अपने में सुधार किया जा सकता है। मैं ये बिल्कुल नहीं कह रहा आप किसी के लिए मत करो, मैं ये बिल्कुल नहीं कह रहा कि आप में भावुकता नहीं होनी चाहिए, लेकिन अति सभी जगह वर्जित, हमें परिस्थितियों को समझ के कार्य करना चाहिए। तो हम सबको खुश नहीं रख सकते, हम सबको खुश नहीं कर सकते। इस बात का, इस बात को अपने दिमाग में बिठा लीजिए और कोशिश आपको हमेशा से यही करना है कि आप जहाँ तक हो पाए वहाँ तक करो, बाकी दिमाग मत लगाओ। चलिए, ये तो देख लिया आपने, ये इस लाइन का फल होता है। बृहत विस्तार पूर्वक मैंने इस बात को कह दिया और कहीं ना कहीं आपसे आग्रह भी मेरा यही रहेगा कि विस्तार पूर्वक इस चीज़ को समझ भी लेना है। अभी दूसरे प्रश्न थे, जब, जब ये प्रश्न पर ही चल रहा हूँ कि आगे की ज़िंदगी, पहले आप इनकी पॉजिटिव नेगेटिव चीज़ को देख लेता हूँ। तो अगर हम पॉजिटिव चीज़ की बात कर ले तो देखो, भाग्य रेखा शुरुआती दौर से तो बिल्कुल साथ नहीं थी, लेकिन जब से थी तब से भाग्य का फल आपके ज़िंदगी पर जरूर आपको मिलेगा। दूसरी चीज़, सूर्य रेखा भी आपके हाथ पर अच्छी है। तीसरी आपकी देखो तो प्रोग्रेस लाइन, ज़िंदगी बदलने वाली अवस्था है, जहां पर से जातक की ज़िंदगी बदलती है और आगे भी बदलने के आसार है। चौथी चीज़ अगर आपको मैं दिखाऊं अपने हाथ से, आपके हाथ से, तो मंगल रेखा दो अमाउंट में है, ठीक है, बढ़िया है। पांचवी चीज़, एक बुध रेखा बन रही है, लेकिन थोड़ी टूटी हुई अमाउंट में नजर आ रही है, लेकिन फिर भी बन रही है, एक होप जगाया जा सकता है, एक होप दिखाया जा सकता है। अगर ये रेखा बन जाती है तो इसके ज़्यादा फल आपके ज़िंदगी पर आएंगे, इसमें कोई टेंशन वाली और कोई समस्या वाली बात तो है नहीं। इस बात को आप दिमाग में रखो, इस बात को लेके चलो कि ज़िंदगी अच्छे होने के चांसेस बनते हैं। चूँकि रेखा अगर और ज़्यादा डेवलप कर जाती तो बहुत ज़्यादा फल आपके ज़िंदगी पर मिलता, बहुत बढ़िया फल आपके ज़िंदगी पर मिलता, लेकिन किसी कारणवश ये रेखा बन नहीं पाई है। तो इस वजह से मैं ये चीज़ कहना चाहूँगा, थोड़ा सा इसमें परेशानी होती है, अभी मैं दिखाऊंगा कैसे। बाकी देखो तो बहुत सुंदर आपका शुक्र है, आपका मंगल भी बढ़िया है, चंद्रमा भी ठीक है, दोनों मंगल अच्छा है, चंद स्वर्ण मरकरी अच्छी है। तो ये मैक्सिमम प्लैनेट्स आपके अच्छे कंडीशंस में है। जब प्लैनेट्स अच्छे कंडीशंस में हो तो जातक के ज़िंदगी पर उस ग्रह का फल बहुत ही अच्छे तरीके से आ पाता है।
शुक्र आपको लग्जरी लाइफ दे देगा, मंगल आपको एनर्जी दे देगा, चंद्रमा कहीं ना कहीं आपको धन दे देगा। ऐसे करके अगर प्लैनेट्स अच्छे किसी के भी होते हैं तो ये समझो कहीं ना कहीं उनकी ज़िंदगी का बेड़ा पार तो हो गया, उनकी ज़िंदगी तो आगे बढ़ गई क्योंकि उनके प्लैनेट्स बड़े अच्छे हैं। ये एक बेहद खुशी की बात होती है और बेहद तरीके वाली बात होती है। तो पॉजिटिविटी अगर देखा जाए तो अच्छी पॉजिटिविटी है, लेकिन नेगेटिविटी पर मुझे ज़्यादा फोकस करके बताना पड़ेगा आपको, क्योंकि पॉजिटिविटी तो है लेकिन नेगेटिविटी भी है आपके हाथ पर। इवन नेगेटिविटी भी बढ़ बढ़ के है। तो यहाँ पर से मैं कुछ चीज़ों को बताना चाहूँगा, फिर स्पेशली आपके प्रश्नों पर सुनूँगा चलूँगा मैं। तो नेगेटिविटी में क्या दिख रही है आपके हाथ पर, ये देखो बृहस्पति पहले घर पर है। तो देखो जातक प्रोग्रेस लाइन तो हाथ पर थी पॉजिटिविटी में, तो इस संदर्भ में आपको ज़िंदगी पर अपॉर्चुनिटी बहुत मिलती होगी और आप उसके लिए प्रयासरत भी रहते होंगे, उस अपॉर्चुनिटी को ग्रैब करने के लिए बहुत कार्य भी करते होंगे, लेकिन किसी कारणवश वो अपॉर्चुनिटी आपकी ज़िंदगी पर बहुत ज़्यादा फलित होते हुए नहीं नजर आती होगी। मतलब काम आया, काम किया, पैसा भी कमा लिया, लेकिन लॉन्ग लास्टिंग नहीं रहता होगा। पारिवारिक मामले में ऐसे लोगों को बड़ा तकलीफ होता है, पारिवारिक मामले में ऐसे लोगों को बड़ा तकलीफ देखना पड़ता है, क्योंकि कहीं ना कहीं यश प्राप्ति में कमी, किसी के लिए कुछ करना चाहे वो भी नहीं कर पाओगे, अगर कर भी दिया तो जातक को आपके लिए एक विशेष कोई सम्मान नहीं रहेगा। हालांकि simianlines आपके हाथ पर आप कर तो देते ही होंगे, लेकिन उसका सम्मान विशेष करके आपको नहीं मिलता होगा। तो ये बृहस्पति के नेगेटिविटी, और इसका एक और बहुत खास नेगेटिविटी होता है कि ऐसे व्यक्ति अपने कार्य कार्य क्षेत्र का विस्तारण नहीं कर पाते हैं, मतलब कार्य क्षेत्र को बहुत ज़्यादा बढ़ा नहीं पाते। ये एक मेजर समस्या इन लोगों की ज़िंदगी पर देखने को मिलती है। तो इसलिए मैं आपसे आग्रह करूंगा कि कार्य क्षेत्र को बढ़ाने के लिए आपको बृहस्पति का उपाय करना चाहिए। और बृहस्पति का उपाय जिस दिन आपने सटीकता के साथ कर लिया, कहीं ना कहीं आपको अपॉर्चुनिटी जो मिलती है उसको ग्रैब भी कर पाओगे और ज़िंदगी पर आगे भी बढ़ पाओगे। हालांकि इसका उपाय मैं आपको जरूर दे दूंगा, कुंडली का विश्लेषण करके इसका उपाय दिया जाता है, वो करना आपके लिए बेहद ज़रूरी है, क्योंकि कुंडली इसलिए देखना ज़रूरी होता हो जाता है इस केस में। अब देखो इकतालीस वर्ष की आपकी आयु हो गई है, अब तो सटीकता के साथ उपाय करना होगा आपको। और कुंडली में बृहस्पति के पोजीशंस को देख के कि वो किस हाउस का मालिक है, किस जगह बैठा है, उसके लिए हम क्या कुछ कर सकते हैं, कितना बारीकी के साथ कर सकते हैं, तो वो देखना बहुत जरूरी हो जाता है। उसके बाद मैं आपको परफेक्ट उपाय देने का प्रयास करूंगा। तो पहले नेगेटिविटी आपकी थी, दूसरी देखो बचपन से भाग्य रेखा थी नहीं। भाग्य रेखा का स्टार्टिंग पॉइंट यहाँ से होता है, जिंदगी का लास्ट तक चलता है। तो अगर मैं इनके हाथ पर गौर कर रहा हूं तो मुझे बचपन से कोई विशेषकर भाग्य रेखा नहीं दिख रही है। तो भाग्य रेखा के साथ नहीं है आपके हाथ पर, भाग्य रेखा का बिल्कुल साथ नहीं है बचपन से। तो ये भी एक मेजर रीज़न रहा होगा कि पैसे बहुत कॉन्स्टेंटली आपके ज़िंदगी पर आते नहीं रहे होंगे, या आते रहे होंगे तो खर्च होते रहे होंगे। सेविंग्स के रूप में थोड़ी समस्याएं आपको ज़िंदगी पर देखने को मिली है और बचपन से स्ट्रगल्स भी आपके ज़िंदगी पर काफ़ी ज़्यादा रहा है, लेकिन फिर भी सेल्फ मेड व्यक्ति हैं, जो भी किया अपने ही दम पर किया, ये बात भी है। लेकिन भाग्य रेखा का अभाव की वजह से ना जातक को प्रॉब्लम्स आती है, जातक को एक हज़ार परसेंट प्रॉब्लम आती है।
एक नेगेटिविटी मैं आपको और दिखा दूं कि देखो बुद्ध रेखा आपकी है तो बहुत अच्छी, आपका आकृति एकदम सीधी गई है, लेकिन कहीं ना कहीं बुद्ध रेखा यहाँ पर आके रुक गई है। अगर यही बुद्ध रेखा एकदम सीधी चली जाती ना तो ये भी बहुत पैसा देता है, क्योंकि बढ़िया ग्रेटर ट्रायंगल ही बनाता, लेकिन किसी कारणवश ये वहीं पर आके रुक गई है। इसको भी सटीकता के साथ देखने के लिए बुद्ध का क्या पोजीशन है या फिर बिजनेस का आपकी कुंडली में क्या पोजीशन दिखा रहा है, तो मैं बताने का प्रयास करूंगा। अब ये नेगेटिविटी किस संदर्भ में है? नेगेटिविटी ये इस संदर्भ में है कि अगर बुद्ध रेखा पूरी कंप्लीट नहीं होती है किसी के भी हाथ पर, तो पैसे आते तो हैं ज़िंदगी पर, लेकिन कहीं ना कहीं पैसे बचने में समस्या होती है, या फिर उतने ही पैसे आते जितना पैसा का इनको आवश्यकता होता है। तो ज़्यादा पैसे आने में दिक्कत होती है इस संदर्भ में, ज़्यादा पैसे आने में समस्या होती है इस इस संदर्भ में। तो यहाँ पर से बुद्ध रेखा के लिए रेमेडीज़ करना बहुत ज़रूरी हो जाता है। उस ये कुछ इनके नेगेटिविटी थी। अभी इनके प्रश्नों पर हम चलते हैं कि आगे क्या कुछ कर पाएंगे। देखो जो नेगेटिविटी थी, अगर आपने उसको उसको ठीक करने का प्रयास किया, तो चूंकि भाग्य रेखा आपकी एक एज के बाद चल रही है, तो मे बी चांसेस हैं कि इस भाग्य रेखा के दम से जितना पैसे का आपको उम्मीद है कमाने का ज़िंदगी पर, वो पैसे आप कमा लो जो आज तक आप नहीं कर पाए। हालांकि पैसे बहुत आए होंगे, लेकिन कोई ना कोई अर्थ से वो गया ही होगा, चूंकि काम लग गए होंगे। तो आज तक जो पैसे कमाने में आपको दिक्कत हुआ है, वो दिक्कत आपकी ख़त्म हो जाएगी अगर आपने सटीक उपाय कर लिया। ये बात भी आपके अंदर मुझे बता रही है। तो अब देखते हैं आगे क्या इनकी जीवन रेखा मुझे बता रही है, क्या चीज़ें हैं। तो देखो ये बचपन से कुछ प्रगति के योग थे। इसका अर्थ होता है जातक इंडिपेंडेंट बहुत जल्दी हो जाते हैं, काम करना बहुत पहले शुरू कर देते हैं। महज सोलह सत्रह वर्ष की आयु से इंडिपेंडेंट हो जाते हैं। प्रोग्रेस लाइन थी तो बृहस्पति का स्ट्रगल्स का असर ज़्यादा नहीं पड़ा होगा, स्ट्रगल्स तो ज़िंदगी पर रहा ही होगा, लेकिन कहीं ना कहीं कुछ अपॉर्चुनिटी भी लाइफ में लगती सी रही होगी, लग ही रही होगी। एक तरक्की की अगर मैं बात कर लूँ तो ये तकरीबन आपके इक्कीसवें वर्ष की आयु में है। एक बड़ी तरक्की आपके ज़िंदगी पर मिला है। ट्वेंटी वन ईयर्स के बाद हो सकता है मे बी चांसेस है कमाई शुरू हुआ हो। ट्वेंटी टू में एक दिक्कत था, फिर ज़िंदगी ठीक थी। मेन कमाई तो आपने क्या अट्ठाईस वर्ष के बाद, ट्वेंटी एट वर्ष के बाद बढ़िया इनकम थे, थर्टी में बढ़िया इनकम थी, थर्टी टू में थी, थर्टी फोर में थी, थर्टी सिक्स में भी एक इनकम के योग दिखे थे, फिर फोर्टी में भी दिखी थी। फोर्टी के बाद भी लाइफ लाइन ठीक है। एक फोर्टी, हाँ, फोर्टी वन में खुद थोड़ी दिक्कत तो है आपकी ज़िंदगी पर, नॉर्मल सामान्य। फोर्टी टू में कोई दिक्कत है सामान्य, जो इसका उपाय मिल जाएगा, फिर ज़िंदगी ठीक है। एक बड़ी तरक्की फिफ्टी ईयर्स के आसपास है, फिर ज़िंदगी ठीक है। फिफ्टी फाइव से लेके सिक्सटी फाइव तक बढ़िया ट्रायंगल है जो कि पॉजिटिविटी को इंक्रीज करता है, मतलब लाइफ में तरक्की तो होनी है और आगे भी आपकी लाइफ लाइन अच्छी है। तो ये दीर्घायु को रिप्रेजेंट करती है। ऐसे व्यक्ति दीर्घायु होते हैं, इसमें कोई संदेह वाली बात नहीं है। और जीवन रेखा का अच्छा बनावट ये दर्शाता है कि ऐसे व्यक्ति बहुत बढ़िया ज़िंदगी जीते हैं, बहुत बढ़िया ज़िंदगी जीते हैं। चूँकि भाग्य रेखा का अभाव था, लेकिन आने वाला जीवन रेखा बड़ा स्मूथ है, कोई राहु रेखा नहीं है और भाग्य रेखा का साथ भी है, तो फिर समझ लो तरक्की तो होनी है। अब जो नेगेटिविटी है उसको ठीक करने के लिए आपने रेमेडी कर लिया, फिर तो सोने पर सुगंध वाली बात हो जाती है, इसमें तो कोई डाउट ही नहीं है। और डाउट तो इस केस में रखने की आवश्यकता भी नहीं है, डाउट बिल्कुल मत रखना आप।
अभी मैं और चीज़ों पर विचार करता हूँ आपके हथेली से और चीज़ों को बताने का प्रयास करता हूँ। तो इनके जीवन रेखा का ये विश्लेषण था। अभी इनके हथेली का हम विश्लेषण करेंगे, चीज़ों को और स्पष्ट तरीके से क्लियर करेंगे। तो सबसे पहले मैं देखूँगा इनके शेप को। स्क्वायर शेप का हाथ है, जातक बड़े समझदार प्रवृत्ति के होते हैं, जिद्दी किस्म के होते हैं, महात्माकांक्षी होते हैं। बहुत कुछ करने की इच्छा तमन्ना होती है ज़िंदगी पर, बहुत कुछ ऐसे व्यक्ति ज़िंदगी पर करते भी हैं। सारे प्लैनेट्स में स्ट्रेंथ तो ये राज्यों कारक है, लेकिन कुछ कुछ प्लैनेट्स गड़बड़ भी था, जो कहीं ना कहीं ये दर्शाती है कि थोड़े कमी भी रहे, मेहनत को हथेली है। गद्देदार तो नहीं, थोड़ी कड़ी हथेली प्रतीत हो रही है, जहाँ पर से जातक की ज़िंदगी भी अच्छी तो रहती है, लेकिन मेहनत बहुत करना पड़ता है। ऐसे लोगों को मानसिक और शारीरिक श्रम दोनों ही करना पड़ता है, मेहनत भरी ज़िंदगी हो जाती है इनकी। बाकी गुलाबी है तो मेहनत करने के बाद आपको फल जरूर आपके ज़िंदगी पर मिलेगा, सार्थक फल मिलने के आसार हैं। बाकी देखिए एक ज़बरदस्त थंब है, स्ट्रांग इच्छा शक्ति, और यहाँ पर से एक लाइन है जो थोड़े से प्रॉब्लम्स को इंडिकेट करते मन में कुछ बातें चल सकती हैं, तो घबराहट वाली चीज़ें हैं। बाकी हवा आकृति अच्छी है तो स्ट्रांग आपको सपोर्ट मिल जाएगा जब भी चाहिए। और दो लाइंस आपके हाथ पर यह दर्शाती है कि ऐसे व्यक्ति महात्माकांक्षी बहुत कुछ करने की इच्छा तमन्ना है। और एक बेहद शानदार थंब है जो बेहद शानदार व्यक्तित्व का परिचय कराता है। जातक का व्यक्तित्व जो होता है ना, ये बेहद शानदार होता है, बहुत ज़बरदस्त थंब है। समझदारी का लूप काफ़ी अच्छी व्यक्ति, बहुत ज़्यादा समझदार, फिंगर के बीच में गैप है, थोड़े खर्चीले प्रवृत्ति का परिचय कराता है। जातक के पैसे थोड़े खर्च होते हैं, लेकिन कमाने की इच्छा भी बहुत रहती है। ये छोटी ये बड़ी इंसान बहुत हिम्मती, टेंड कर रही है, धार्मिक आस्था अच्छे, सैटर्न फिंगर लंबी मेहनती है। ये टेंड कर रही है, काफ़ी गुणी है आप, बुद्ध फिंगर फर्स्ट फेलेंस तक है तो कम्युनिकेशन स्किल वाइज भी प्रबल। अपनी बातों को समझाना भी एक बहुत बड़ी कला होती है और इनके अंदर अवस्थित है। फिंगर पे खड़ी लाइन से इंसान बहुत तेज़ है, किसी के लिए कोई गलत भावना नहीं रखते, हमेशा लोगों के विषय में अच्छा सोचते हैं, एक बढ़िया सोच के व्यक्ति हैं, बढ़िया सोच से ज़िंदगी पर आगे बढ़ते हैं। फिंगर लंबे खड़े, क्रिएटिविटी समझदारी का परिचय तो कराती कराती है, ज़बरदस्त फिंगर है आपका। फिर देखिए यहाँ पर से दबाव है तो व्यक्ति कहीं ना कहीं थोड़े स्ट्रगल्स वो ज़िंदगी पर करते हैं। इनकी ज़िंदगी अट्ठाईस वर्ष के बाद शुरू होती है। तो बृहस्पति थोड़ी गड़बड़ ही है आपकी, बहुत ज़्यादा अच्छी नहीं, तो इसका उपाय तो करना ही चाहिए। ये तो बहुत ज़रूरी है आपकी ज़िंदगी पर। बाकी कुछ परोपकारी है, सेवाभावी व्यक्ति हैं आप, नो डाउट। सीमेन लाइंस के अर्थ को बता ही दिया गया है, ये मर्ज की भी अवस्था है, थोड़े इमोशंस पर नियंत्रण रखो आप, ये बहुत ज़रूरी है आपके लिए। बाकी यहाँ से दबाव है तो व्यक्ति मेहनती तो है, ज़बरदस्त मेहनती है। भाग्य रेखा आपकी एक एज के बाद बहुत सक्रिय है, तकरीबन इसको मानो तो मैं ये छत्तीस ईयर्स के बाद तो ये सक्रिय है, बढ़िया बढ़िया सक्रिय है। उसके पहले भी ठीक है, अट्ठाईस वर्ष के बाद ठीक ठाक थी, जब छत्तीस वर्ष के बाद ज़्यादा बढ़िया है। कुछ ब्रांचेस है जो कहीं ना कहीं आपके सरकारी क्षेत्र से धन लाभ को दर्शा रहे हैं या फिर दो क्षेत्र से धन लाभ को दर्शा रहे हैं। लाइन ऑफ एजुकेशन बढ़िया इंसान को बेसिक नॉलेज बहुत अच्छा होता है, समझदारी बड़ी अच्छी होती है। सूर्य रेखा बहुत ज़्यादा अच्छी भी नहीं है, ठीक है, गुणी व्यक्ति हैं, काम करने जानते हैं, पैसा कमाने जानते हैं और पैसा कमा लेंगे, और एक सोर्स ऑफ इनकम ज़िंदगी पर बना रहता है।
सन मरकरी अच्छी है, बुद्धि विवेक से कार्य करते हैं। यहाँ पर से लाइन से इंसान बहुत तेज, दिमाग के तो बहुत ज़्यादा तेज है आप, इसमें तो कोई संदेह ही नहीं है। व्यक्ति समझदारी से कार्य करते हैं, जल्दी घबराते नहीं और घबराने की आवश्यकता भी क्या है। दोनों मंगल बहुत जबरदस्त इंसान, एक्सट्रीम एनर्जेटिक, एनर्जी हद से ज़्यादा होता है, कुछ करने का डेडिकेशन समर्पण हद से ज़्यादा होता है। पराक्रमी है और पराक्रम के दम पर ही आगे बढ़ते हैं और ज़िंदगी पर पराक्रम तो होना ही चाहिए, कुछ करने का डेडिकेशन समर्पण तो होना ही चाहिए, वो आपके अंदर अवस्थित है। तो मंगल आपका इतना सुंदर, इतना सोबर है कि आप बहुत ज़्यादा एनर्जेटिक है और बहुत अच्छे तरीके से ज़िंदगी पर कार्य करते हैं। फिर चंद्रमा बहुत बढ़िया है आपका, और यहाँ पर से लाइन से जो थोड़े बहुत यात्राओं को दर्शा रहा है जो कि सामान्य ज़िंदगी पर रहता है, पैसे के फ्लो ज़िंदगी पर बनी रहती है, इसमें तो कोई डाउट ही नहीं है। बढ़िया चंद्रमा लोगों से बढ़िया संबंध रहता है। बाकी बुद्ध रेखा ये देख लो आपके हाथ पर बनी है, लेकिन पूरी अंदर तक तो नहीं गई है। अगर ये बुद्ध रेखा यहाँ तक बन जाए तो फिर तो क्या ही कहने। बाकी भाग्य रेखा का अभाव है, 28 वर्ष के बाद ठीक ठाक सी थी, 36 वर्ष के बाद बढ़िया है, और एक एज तकरीबन आपके 44 वर्ष के बाद बहुत बढ़िया ज़िंदगी के लास्ट में कुछ ट्रायंगल्स भी है, तो कहीं ना कहीं बेनिफिट देगा। बेनिफिट तो ये देगा, ये 44 मान के नहीं चलो, ये 50 वर्ष के बाद और ज़बरदस्त है। बाकी देखें तो आपकी एक फिशनुमा आकृति जो केतु पर्वत पर बन रही है, आकस्मिक धन लाभ को दर्शा रहा है, ज़बरदस्त शुक्र है। लग्जरी के प्रॉपर सुख तो आपको मिलने हैं, कुछ स्ट्रेस के लाइन तो वो तो रहने हैं। बाकी मनी मैनेजमेंट में आप प्रबल है, पैसे ज़िंदगी पर आते हैं, शुक्र बढ़िया है, तो फिर दिक्कत क्या है। आपका मंगल बहुत बढ़िया, कुछ टेंशन के लाइन में व्यक्ति थोड़ा चिंता तो करते हैं, बाकी मंगल रेखा ठीक है, जीवन रेखा अच्छी है, आयु दीर्घायु उसमें कोई संदेह वाली बात नहीं है। तो ये था इनका तरीका पूर्णता विश्लेषण। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आए लाइक कर दे, कमेंट कर दे, शेयर कर, सब्सक्राइब कर दे। अगर आप पर्सनली में शास्त्र का दिखा के सही जानकारी पाना चाहते हैं, हमारा WhatsApp नंबर डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, लेकर आप संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।